असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आप देखरें मेरा यूट्यूब चैनल कॉंसेप्चिल नॉलिज और मैं हूँ आपका उस मुहंबत आजमेल येर फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपके साथ इसलामयात का जो निया पेपर पेटरन जारी किया गया है वो शेयर करने वाला वो लोंग कुस्ट ट्रांसर्स होंगे और आपको मालू मैं के इसलामी तालिम फर्स्ट एर में पढ़ाई जाती है ठीक है इसलामयात का जो सब्चेक्ट है तो जो उसकी मार्किंग स्कीम होगी वो मैं इसकी वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा तो सबसे बहले बात कर करते हैं सवाल नंबर एक की यानि कसीरल इंतखाबी सवालात आपको जैसे के मालूम है कि इसलामयात के जो पेपर होता है वो 50 मार्क्स का होता है तो उसमें जो आपके MCQ होंगे वो 40% होंगे यानि अगर आप 50 का 40% निकाले तो वो बनते हैं 20 तो आपको 20 MCQ करने होंगे और एक MCQ का आपका एक मार्क्स होगा ठीक है इस तरह ये 20 मार्क्स हो जाएंगे उसके बाद शौर्ट कोस्टन अंसर्स हिस्सा बे अब आपको मालूम है कि 50 का अगर आप 20% निकालेंगे तो वो 20 मार्क्स होगा यानि वो आपके 20 नंबर बनते हैं इसमें आपको क्या होगा कि तो तमाम सवालात जो है वो लाजमी अटेम्ट करने हैं ठीक है आपको 6 कुरानी आयाद या वो अहदीस जो है वो दी जाएंगे जिसमें से आपको 4 का अर्दू या फिर सिंदी या फिर अंग्रेजी में तर्जमा करना होगा ये आयाद जो अहदीस है वो आपको मालूम है क वहां से आएंगी ठीक है तो एक सवाल आपने ये टेम करना होगा और एक होगा सवाल नंबर तीन जिसमें आपको 8 कोश्टन गिविन होंगे जिसमें से आपने 4 के जो है वो शॉर्ट कोशन आंसर से कंप्लीट करने होंगे अच्छा ये जो question answers है ये पूरे syllabus में से जो है वो बनाए जाएंगे उसके बाद ये आपका short question answer जो है वो complete हुआ हिस्सा B इसके बाद हिस्सा जीम यानि तफसीली जवाब के सवालाद जो 10, 20% होंगे पूरे paper का अब मैं इसमें आपको बता दू को 50 का अगर आप 20% निकाले तो वो 10 marks बनते हैं तो यानि हिस्सा जीम आपका 10 marks का होगा इसमें से आपको 3 questions given होंगे जिसमें से सिर्फ आपको एक सवाला time करना होगा ठीक है long सवाल और ये पूरी बुक में से कहीं से भी long सवाल आपका आ सकता है तो ये ता वीडियो आज की वीडियो में फ्रेंड जो मैंने आपको इसलामी तालीम लाज़मी जो पका paper pattern जारी किया था वो आप लोग को बताया